घर मेरी माँ का है।
माँ माँ आंखें खोलो माँ, ये क्या हो गया मेरी माँ को? माँ को हॉस्पिटल लेकर चलते हैं, मैं माँ को ऐसे नहीं देख सकता।
मुझे कुछ नहीं हुआ, कहीं नहीं जाना मुझे। बस इस लड़के को बोलो अपनी जिद छोड़ दे। मैं दूसरी बिरादरी की लड़की को नहीं ला सकती इस घर में। देखो, उसके आने से पहले इतना कलेश हो चुका है। मनहूस है वो लड़की, मनहूस।
माँ शांत हो जाओ, आप पहले ठीक हो जाओ, फिर बात करते हैं। डॉक्टर, माँ ठीक तो हो जाएगी ना?
वो ठीक ही है, बस तनाव है, उसी वजह से थोड़ी कमजोरी आ गई है। आप लोग उन्हें रेस्ट लेने दें।
उसी शाम घर पर।
माँ वो अच्छी लड़की है, शहर में रहती है, फिर भी घमंड नहीं है किसी बात का। पढ़ी लिखी है, घर के कामकाज जानती है, और क्या चाहिए आपको? क्या गारंटी है कि अपनी बिरादरी वाली लड़की ठीक से रहेगी?
अच्छा, फिर एक काम करो, कल शोना को ले आओ बस।
सच? माँ सच कह रही हो ना? पक्का? कब, कितने बजे?
हाँ भाई, सच कह रही हूँ, कल शाम उसे ले आना। मैं भी तो देखूं कौन है ये लड़की जिसके लिए तू अपनी माँ से लड़ पड़ा।
अगले दिन शोना रीना के घर आती है उससे मिलने। नमस्ते आंटी जी।
हाँ हाँ, नमस्ते नमस्ते। तो तुम हो वो जिसने जादू किया है मेरे बेटे पे, हैं?
जी मैं कुछ समझी नहीं।
अरे मजाक बेटा मजाक। <laughs> खैर ऋषि तो मान ही नहीं रहा था, तो मैंने सोचा कि तुमसे मिल ही लूं। अरे ऋषि बेटा, जरा मेरी दवाई लाना और पानी भी। हाँ
<laughs> जी माँ।
ऋषि दवाई लेने जाता है।
सुन लड़की, तू अभी उनतीस साल की है, शादी की उम्र निकली जा रही है। हम अपनी बिरादरी में ही शादी करवाते हैं और तेरे लिए इस घर में कोई जगह नहीं है, इसलिए बेहतर होगा कि अगर तू मेरे बेटे को छोड़ दे।
आंटी जी, मैं आपकी हर बात मानूंगी, पर ये नहीं होगा। करूंगी तो मैं ऋषि से ही शादी, और आप खुद मेरी आरती उतारेंगे दरवाजे पे। ये मेरा वादा है। प्रणाम। इतना कहकर शोना वहां से चली जाती है। इतने में ऋषि हॉल में आता है और देखता है कि शोना तो चली गई।
माँ, शोना कहाँ है?
अरे मैंने कहा था वो ठीक लड़की नहीं है, देख वो तो पहले ही भाग गई।
हम्म, वैसे तो शोना ऐसी है नहीं, पर ठीक है, मुझे अभी कुछ नहीं कहना। माँ, आप इतना समझ लो, शोना ही इस घर की बहू बनेगी और ये मेरा आखिरी फैसला है। मैं हमेशा आपकी सुनता आ रहा हूँ, पर इस बार नहीं। माँ, माँ मैं इंस्टा देखना बंद कर दूंगा, reels भी नहीं घुमाऊंगा, पर प्लीज़ मेरी ये बात मान जाओ।
नो, नेवर, कभी नहीं।
तो फिर ठीक है माँ, आप अपनी जिद पर रहो और मैं अपनी।
अगले दिन घर की डोरबेल बजती है और रीना जाके दरवाज़ा देखती है। सामने का नज़ारा देखकर उसकी आंखें फटी की फटी रह जाती है।
ये,
ये लड़की और तू? तूने ऐसे अरे नालायक गधे, सारी दुनिया में तुझे यही बस मिली और तू कल मुही।
देखिए आंटी, सॉरी मम्मी जी, मैंने तो कल ही कह दिया था कि शादी करूंगी तो सिर्फ ऋषि से। अब आपने हल्के में ले लिया तो इसमें मेरा क्या फॉल्ट। चलिए अब ये सब छोड़ दीजिए और बहू का गृह प्रवेश करवाइए। ना चाहते हुए भी रीना को शोना का गृह प्रवेश करवाना पड़ा। शोना वैसे थी तो गुणवान, घर के बाहर के सारे काम करती थी। धीरे धीरे रीना ने भी उसे अपनी बहू के रूप में स्वीकार कर लिया। एक दिन शोना और ऋषि बैठे थे कि ऋषि के फोन पर एक मैसेज आता है। शोना ऋषि को फोन देते हुए कहती है, ऋषि ये क्या मैसेज आया है तुम्हें? कौन से अकाउंट से पैसे डेबिट हुए हैं?
अरे शोना, ये ना मेरा सैलरी अकाउंट है। क्यों, क्या हुआ?
अच्छा जी, तो यहाँ मुझे महीने में सिर्फ दस हज़ार मिलते हैं घर चलाने और अपने खर्चे के लिए, और आप अपने पास सारे पैसे लेकर बैठे हैं। वाह वाह ऋषि।
अरे शोना, मेरी प्यारी सोनू, ऐसी कोई बात नहीं है, सब तुम्हारा ही तो है। बस बिल्स भरने होते हैं और खर्चे मैनेज करने होते हैं, तो मैं तुम्हें महीने में दस हज़ार दे देता हूँ।
हाँ हाँ, एक तुम ही तो हो पढ़े लिखे, मैं तो गंवार हूँ ना, यही कहना चाहते हो ना तुम? और क्या सोचते हो कि मैं तुम्हारे पैसे उड़ा दूंगी, हाँ, है ना? और इतना कहकर शोना रोने का नाटक करने लगती है।
अब, अरे मेरी सोनू, इसमें रोने वाली क्या बात है? अच्छा बाबा, ये लो इस अकाउंट का कार्ड, बस।
अच्छा, मुझे बेवकूफ समझा है क्या? हम अगर साथ रहते हैं, मैं तुम्हारे लिए सब करती हूँ, अर्धांगिनी हूँ तुम्हारी, जॉइंट अकाउंट करवाओ।
अच्छा अच्छा बाबा, करवा देता हूँ, बस अभी जाके एप्लीकेशन करके आता हूँ। अभी तो एक बार मुस्कुरा दो।
और ऐसे शोना ने ऋषि के अकाउंट से पैसे ऐसे उड़ाए जैसे देश की जनता जियो के डेटा पैक को उड़ाती है। ऋषि तो शोना की हर बात को मानता और शोना भी अब धीरे धीरे अपना असली रंग दिखाने लगी थी। एक दिन सब खाना खा रहे थे कि
मुझे कल शाम को कुछ दिनों के लिए मुंबई जाना होगा, मेरी मीटिंग है। आप लोग प्लीज़ अपना ख्याल रखना, मैं जल्दी आ जाऊंगा।
अरे बेटा, तू बहू को भी ले जाता।
अरे नहीं माँ, वो वहाँ पर अकेली क्या करेगी और तुम्हारी सेवा कौन करेगा?
हम्म हाँ हाँ क्यों नहीं, माँ जी को अकेले छोड़कर मैं कहाँ जाऊंगी। माँ जी, आपकी सेवा में ही मेरी खुशी है।
हाय मेरी बहू सबसे अच्छी है ये। मैं खुद ढूंढती ना तो भी मुझे तेरे जैसी बहू नहीं मिलती। <laughs>
अरे बुढ़िया, तुझसे तो मैं अपना बदला लूंगी, बस देखती जा। सेवा कौन किसकी करता है <laughs> मैं बताती हूँ तुझे। अगली सुबह ऋषि मुंबई के लिए निकल जाता है। उस दिन सुबह पाँच बजे उठकर शोना उसे चाय देती है, पर उसके जाने के बाद ऐ सुन,
किससे बात कर रही है बहू?
तुझसे बात कर रही हूँ बुढ़िया, कम सुनाई देता है क्या?
ये ये तो कैसे बात कर रही है मुझसे?
अरे तो तुझसे बात ऐसे नहीं करनी चाहिए। तू बात करने के लायक भी है क्या? हाँ, पर क्या करे, ये अलग होने के लिए राजी भी तो नहीं होते।
बहू तो ये क्या बोलती जा रही है? रुक, अभी ऋषि को कॉल लगाती हूँ।
कोई किसी को फोन नहीं लगाएगा। चल मेरे लिए नाश्ता बना और फिर घर की सफाई में लग जाना। आज कपड़े भी धोने हैं, मशीन में नहीं धुलेंगे समझी, हाथ से ही धोना सिर्फ।
अरे बहू, मेरे जोड़ों में ताकत ही नहीं बची।
क्यों, जुबान में तो बहुत ताकत है ना, फिर क्या बोलती थी? ओ तुम तो दूसरी बिरादरी की हो, मेरे बेटे से कभी शादी नहीं होने दूंगी। चल अब जल्दी से सफाई करना शुरू कर दे। ऐसे ही दो दिन बीत जाते हैं। उम्र के कारण रीना जी से काम भी नहीं हो पाता था और वो बिस्तर पकड़ लेती है।
बहू जरा आना तो।
क्या है? हाँ? और ये क्या आराम फरमाया जा रहा है? दो दिन में ही ये हाल हो गया। पहले तो बड़ा मुंह टेढ़ा कर कर के बात करती थी, अब क्या हुआ? हाँ? <laughs> अब कहाँ गई वो आवाज?
बहू तू अब भी पहले की बातों को लेकर नाराज है तो मुझे माफ़ कर दे बेटा। मैं तो बस अपने बेटे का भला चाहती थी, तेरे लिए मेरे मन में कोई गलत बात नहीं थी। बस जात बिरादरी समाज, तू समझ सकती है ना बेटा। पर तू भी तो जानती है कि जब से तू इस घर में आई है, तुझे तो ऋषि से भी ज़्यादा प्यार दिया है मैंने। पहले की बातों के लिए मुझे माफ़ कर दे बेटा, पर मुझे दवाइयाँ दे दे, मेरी तबीयत बहुत खराब है।
माफी चाहिए? हम्म <laughs> माफी चाहिए बुढ़िया को। <laughs> बोल क्या करेगी माफी पाने के लिए?
कुछ भी, कुछ भी जो तू बोले।
अच्छा ठीक है फिर, ये घर मेरे नाम कर दे।
क्या घर? बेटा ये तो तेरे ससुर जी की आखिरी निशानी है, इसे कैसे दे दूं?
ठीक है फिर रहो बिस्तर पर, मुझे क्या।
हाँ अच्छा बहू, मैं सब कर दूंगी, बस तू मुझे दवाइयाँ ला कर दे दे।
ये सब ऋषि दूर खड़ा दरवाजे से देख रहा था। ये दृश्य देखकर ऋषि के पैरों तले जमीन खिसक गई। वो वहां से चला गया और उसके मन में एक आइडिया आया। कुछ देर बाद ऋषि एक घर के बाहर खड़ा हो गया और अंदर देख रहा था। दूर से तो आम घरों की तरह ही था, वहां भी पति पत्नी रहते थे, पर थोड़ी ही देर में वो देखता है कि वो आदमी अपनी पत्नी पर चिल्लाता है और घर से चला जाता है। ऋषि तुरंत उस घर में घुस जाता है और उस औरत के पास जाकर कहता है,
प्रणाम माँ, आपने शायद मुझे पहचाना नहीं होगा। मैं ऋषि हूँ, आपकी बेटी शोना का पति।
कौन सोना? कौन सी बेटी? मेरी तो कोई औलाद ही नहीं है। आप प्लीज़ चले जाइए यहाँ से।
माँ प्लीज़ आपको मेरी मदद करनी होगी। मेरी शोना शादी से पहले तो बहुत अच्छी थी, पर न जाने क्यों अब वो मेरी शोना नहीं रही। उसे सिर्फ पैसा दिखता है।
बेटा, मुझे पता है कि सोना क्या कर रही है और मुझे ये भी पता है कि वो ऐसा क्यों कर रही है। तुम्हें सच्चाई नहीं पता है। शायद पता लग जाए तो तुम्हें समझ में आएगा कि मामला क्या है।
अच्छा, ऐसी बात है, तो बताइए फिर आखिर बात क्या है?
मैं, सोना और सोना के पापा इस घर में करीब तीस साल से रह रहे हैं। सोना है तो अपने पापा की लाडली, पर उसे कभी वो दर्जा नहीं दिया गया जैसा बेटियों को देना चाहिए। उसके पापा थोड़े अलग किस्म के हैं। वो सोचते हैं कि जब वो कमाते हैं तो हर खर्च भी वही देंगे। मुझे एक एक पैसे के लिए तरसाते थे वो। अपनी बेटी के साथ उसके बचपन में तो अच्छे थे, पर जैसी ही वो बड़ी होती गई उस पर सख्ती दिखाना शुरू कर दिया।
ओह गॉड, ये तो मुझे सोना ने कभी नहीं बताया। फिर क्या हुआ?
कभी फ़ोन ले लेना, जल्दी शादी कराने की धमकी, कोई दोस्त ना रखने का प्रेशर, ये सब करते थे वो। सोना जॉब भी करती थी, पर जॉब भी चली गई उसकी और तब उसे ताने मारने लगी। उनका गुस्सा ही कुछ अलग था उसकी तरफ, जैसे कि उनकी नाकामयाबी का कारण ही सोना थी। तब से सोना ने ठान लिया था कि चाहे जो भी हो जाए, वो कभी अपने पति पर आंख बंद करके उसकी बात नहीं मानेगी और अपने ससुराल में अपना खौफ बना के रखेगी।
Thank God, मुझे आपसे ये सब पता चला माँ। देखता हूँ मैं शोना को कैसे समझाऊं।
हाँ बेटा, अब तुम चलो। मुझ जैसी औरत के पास इतना भी नहीं है कि दामाद के हाथ में शगुन भी पकड़ा सकूं। हम गृहिणियों की यही तो कहानी होती है।
नहीं नहीं माँ, आप ऐसा कुछ मत सोचिए, अब मैं चलता हूँ।
इतना सुनकर ऋषि वापस अपने घर जाता है, जहां उसकी माँ बीमार हालत में पानी ले रही थी, पर हाथ से ग्लास छूट गया। सोना उस पर जैसे ही चिल्लाने लगती है, ऋषि सामने आता है।
ऋषि आ, आप कब आए? आप तो कल आने वाले थे ना?
मैं जानता हूँ और मुझे ये भी पता है कि तुम ये सब क्या और क्यों कर रही हो।
बेटा बेटा मुझे बचा ले इससे। देखा मैं ना कहती थी तुम्हें।
माँ ऐसा कुछ नहीं है, ये मेरी वही शोना है, बस थोड़ा घबरा गई है, है ना शोना? शोना हम फिर से शुरुआत कर सकते हैं, पर याद रखना ये घर ना मेरा है ना तुम्हारा, ये घर मेरी माँ का है और तुम कभी उनके खिलाफ नहीं जा सकती।
शोना की आंखों में आंसू आ गए। वो समझ गई कि ऋषि को पता चल चुका है उसके अतीत के बारे में। वो रीना और ऋषि से माफ़ी मांगती है और अपने बहू होने का फ़र्ज़ भी निभाने लगी। वो जॉब भी करने लगी और उसने अपनी सेविंग से अपना खुद का एक छोटा सा घर भी ले लिया।